तो आप सभी को मेरा प्यार पर नमस्कार कैसे हैं आप सभी एक वाफे से स्वागत आपका हमारी यूटूब चीनल पर जैसे कि आप सभी को पता है आज लाश्ट टेट है अचनबी से एफलेटट कॉलेजों में निव एडिशन के लिए रशेशन करने की ठीक है आप रात के बारा बज़े तक आज रशेशन कर सकते हैं इस वीडियो का जो मैन मकसद है कि जैसे सीटों का पता निचल पा रहा है तो आपको सीटों का पता कैसे चलेगा कि किस कॉलेज म और जैसे कि यहाँ पर आप सबसे पहले जो courses आ रहे हैं, एक एक courses को आप टिक करना है, जैसे अगर आपको किसी को MA Music Classical करना है, वो कले टबला से, तो यहाँ आपको डाल देना है, और यहाँ पर Appleted College की लिश्ट आ जाएगी, तो यहाँ पर जैसे कि एक ही college आ रहा है, तो इस Proving and Panting करना है, तो यहाँ पर college की लिश्ट पर जाएगे, तो यहाँ पर MKP PG College देरदुन का नाम आरा, इसका मतलब क्या है कि MKP PG College देरदुन में अभी seat जो है, इस courses में खाली है, आप यहाँ पर apply कर सकते हैं, उसके बाद MA Economics में अगर हम जाते हैं, तो MA Economics में जाएगे तो बह आरी, इन college में अभी भी जो है MA Economics में seat खाली है, आप यहाँ पर अपना registration कर सकते हैं, ठीक है, इसके बाद से MA English है, MA English अगर आपको करना है, तो यहाँ पर college की लिश्ट आरी है, यहाँ पर देखो, GRD Girls, Degree College, DBS PG College, MKP, DAB, जो भी college है, इसमें कुछ private college भी है, private college में registration करने की ज सकते हैं, तो यहाँ पर आसानी से पता कर सकते हैं, कि किस college में, जैसे अगर मैं यहाँ पर एक और course MA sociology डालता हूं, ठीक है, तो MA sociology में मेरे पास केवल दो college के नाम आ रहे हैं, जबकि MA sociology आपका DAB में भी है, Mkp में भी है, I think SDRR में भी है, DBS, लेकिन यहाँ पर केवल दो college के नाम आ रहे हैं, क्योंकि अब इसका मतलब है कि जैसे DAB अन्य जो college है, वहाँ पर seat full होगी है, इसलिए यहाँ पर जो है, उन college के नाम नहीं आ रहे हैं, जैसे MS psychology है, MS psychology आपको करना है, तो यहाँ पर देख आपको दिखाता है, जैसे कि अब MSC botany आपको करनी है, ठीक है, तो अब जैसे MSC botany कोई बच्चा है DAB से करना चाता है, तो यहाँ पर DAB का नाम नहीं आएगा, क्योंकि MSC botany की seat ने DAB में फिलाल full हो चुकी है, DBS में MSC botany है, इसलिए वहाँ पर seat अभी खाली दिखा रहा ह है, अब जैसे MSC जुलोजी, MSC जुलोजी आपको करना है, ठीक है, तो MSC जुलोजी जैसे आपको करना चाते हैं, और यहाँ पर college के list, तो यहाँ पर देखो, सरकारी college का नाम कोई भी नहीं है, यहाँ पर सारी private college है, क्योंकि government college में seat फुल हो गी है, जैसे DAB हो गया, DBS हो ग list है, फुल होगी, इसलिए यहाँ पर इसका नाम नहीं आ रहा है, यहाँ पर देख लिंगे किस college, तो जैसे बहुत सारे बच्चे चाते हैं, कि मुझे DABPG college से बिकॉम करना है, तो यहाँ पर क्योंकि DABPG college में list जो है, नहीं दिखा रहा है, क्योंकि college में seat फुल होगी है, DBS का नाम भी यहाँ पर, DBS में तो भी कॉम है, नहीं सायसे, SGRR का भी नाम यहाँ पर नहीं आ रहा है, यहाँ पर केवल MKPG college का आ रहा है, क्योंकि वो girls college है, तो इसलिए वहाँ पर थोड़ा भी seat है, खाली है, नहीं आ रहा है, जैसे यहाँ पर मुझे BSC करना है, Life Sciences, जैस BG college में seat हैं full होगी, तो DAV का नाम नहीं आ रहा है, तो यह एक तरीका मैंने बताया कि आपको कहाँ पर seat है, यहाँ पर पता चला, जिस college का नाम list में आ रहा है, इसका मतलब वहाँ पर seat खाली है, अभी आप वहाँ पर apply कर सकते हैं, कितने seat हैं खाली है, यह तो हम बता नहीं सकते हैं, क्योंकि यह तो college label पर ही, college इस तर पर अगर आप जाओगे, department में जाओगे, वहीं से आपको पता चलेगा कि कितने seat हैं खाली हैं, क्योंकि proper information तो आपको college से ही मिल पाएगी कि किस college में कितने seat हैं, किस program में हैं, लेकिन एक मोटा मोटा जहाँ पर जितने भी seat हैं ख math communication, nutrition and dietics और PG deployment तो यह सारी के सारी जितने भी तीन courses ने private college में हैं, तो private college में तो आपको additions लेने की जुरत नहीं है, ठीक है, वो तब कहें कि अगर आपको भाई करना ही करना है वो course तो आप कर सकते हैं, तो इस तरीकी से देखो, इस तरीकी से HNBCU से appellated college में आप अपना registration कर स application करवा लीजिएगा time से, ठीक है?